यह सरक जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं यह National Highway 31 है और यहां से प्रितेक दीन छोटी बड़ी लगवग हजारों गारियां गुजरती हैं जिसके कारण कभी भी यहां कोई बड़ा हाथसा हो सकता है बाट से परिशान यहां मौजूत लोग बताते हैं हम लोग दिन डर डर के साए में जीते हैं लोगों का कहना है घर डूब गया फसल डूब गया सब बरबाद हो गया बाट के पानी में डूबे घर में रहना तो असंबब है तो किसी तरह डर के साए में जीकर अपना जीवन यापन सरक पर कर रहे हैं सड़क किनारे रहने को मजबूर इन दर्जनों परिवार की दास्ता सुनाप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे आकिर बाइड की तवाही का मंजर इतना भायाववी हो सकता है यहां सड़क पर दर्जनों परिवार आज एनच एकतिस पर गुजर्वसर कर रहा है खगडिया जिला से सटे एनच एकतिस के आधे हिस्से पर रह रहे ही लोग आज अपनी जिन्दगी को दाव पर लगा कर यहां गुजर्वसर कर रहे हैं एक छोटा सा बच्चे रस्ती के सहरे जुगार नाव से अपने घर को देखकर आता है और फिर चुलहे के पास बैट जाता है मानो उसे भूख लग रही हो छोटे से बच्चे को देखकर लगता है मानो इतनी छोटी से उम्र में कितनी बड़ी जिम्मेदारी निभा रहा है एक बार चुलहे की तरफ देखता है और फिर लोकल एटीन के कैमरे की तरफ यहां रहर है लोक बताते हैं शुरुवाती दौर में सिर्फ दो दिनों तक परशाशन द्वारा जनरेटर का विवस्ता किया गया और छे दिनों तक खाने का विवस्ता था जिसके बाद फिर से पानी बढ़ने लगा लेकिन फिर भी हमारी सूध लेने कोई नहीं आकसा अदहन ने मिलेशिए जिए बगार जिल करना रहा है है अजिए बढ़ने बाते लिव मरें अबाते रहा है जो यहां बाते हैं जो दूरुद फिले जरको आसाब सकता जरको आख और अजिए अज़को प्वां फेर बढ़ी ने गवार में दुटाने जिए उस्ता शरक तार्चना का बन भोग